Breastfeeding के Myths and Facts की सीरीज को लेकर एक बार फिर हाजिर हुमें Dr.Dipika आपके अपने YouTube चैनल में चलिए शिरुवात करते हैं आज की एपिसोड की और बढ़ते हैं अपने Myth No.1 की और Myth No.1 Breastfeeding will make your child more clingy and dependent on you यानि की जब आप breastfeeding कराते हैं, स्तनपान कराते हैं तो आपका बच्चा आपके साथ बहुत ज़ादा चिपक जाएगा और वो आपके उपर ही सबसे ज़ादा dependent हो जाएगा, क्या ये सही है? बिलकुल भी नहीं देखिए पहले 6 months exclusively breastfeed कराना आपके बच्चे के लिए बहुत ज़ादा ज़रूरी है और 6 months के बाद आप उसको solid food start करेंगी कई बच्चों में ये जो solid food start करने का जो process है ये हमें 4 महीने और 5 महीने में भी start करना पड़ता है वो मैं आपको अपने आगे आने वाले एपिसोड में बताऊंगी कि क्यों किन बच्चों को हमें जल्दी solid food start करना पड़ता है और ऐसे क्या-क्या sign है जो आप अपने बच्चे में observe कर सकती है जिससे आपको ये पता चलेगा कि वो solid food लेने के लिए तयार है अब बात करते हैं कि क्या आपका बच्चा breastfeeding करने से बहुत जादा clingy हो जाएगा या बहुत जादा dependent हो जाएगा जी नहीं बिल्कुल भी नहीं बलकि studies ये दिखाती है कि जो बच्चे breastfeed करते हैं वो later life में अपने आगे जो life उनके आने वाली है वो और भी जादा dependent होते हैं breastfeeding कराना तो बहुत ज़रूरी है और देखिए जब हो सकता है कि आपका बच्चा starting के जब 2-3 महीने पहले 2-3 महीने होते हैं तो आपका बच्चा जल्दी जल्दी feed करें क्योंकि उस time पे जो आपके बच्चे का digestive system है वो बहुत जादा develop नहीं हुआ है इसलिए हो सकता है कि आपको हर 1-5 घंटे में या 2 घंटे में आपको अपने बच्चे को feed कराना पड़े साथी साथ उसकी जो रात का sleeping pattern है वो 3 महीने तक या कई-कई बच्चों में 4 महीने तक develop नहीं होता कई बच्चे रात में भी हर 2 घंटे में हर 3 घंटे में जगते रहते हैं लेकिन 4 महीने का होते होते आपका बच्चा जो है वो रात में सोने लगेगा एक लंबे स्ट्रेच में सोएगा 3-4 घंटे की हो सकता है वो इकटी नीन निकाल ले और जब दिन के टाइम पे भी आपका बच्चा जो है जरूरी नहीं है कि हर 2 घंटे में वो feed करे और दूसरा ये भी जरूरी नहीं है कि आपका बच्चा आपके ओपर ही dependent हो हाँ वो dependent तब हो सकता है जब आपका जो परिवार है हो सकता आप nuclear family में रह रही हो या हो सकता है कि आपके घर में आने जाने वालों की जो लोग है वो बहुत ज़दा कम हो या आप अपने बच्चे को बाहर का exposure नहीं दे रही हो तो ऐसा हो सकता है कि आपका बच्चा सिर्फ आपके साथ ही clingy हो जाए लेकिन अगर आप अपने बच्चे को बाहर लेके जाती है time to time उसको बाहर का environment से उसको exposed करती है लोगों से उनको मिलने जुलने देती है तो वो आपके उपर dependent बिल्कुल भी लिए होगा चलिए बात करते हैं अपने myth number two की myth number two moms or mothers who take antidepressants cannot feed their child यानि कि जो मा आप antidepressants ले रही है जो मा डिप्रेशन में है और उसके लिए उनको दवाया लेनी पड़ रही है वो अपने बच्चे को स्तन पान नहीं करा सकती breastfeeding नहीं करा सकती ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो mothers depression में है वो अपने psychologist से बात करे और ऐसी medication जो आपके लिए और आप सकता है उससे उनका सहरा ले सकती है अपने परिवार के लोगों का सहरा ले सकती है जो उनके husbands हैं जो उनके family members है वो ऐसी mothers को जादा support करें जादा cooperative उनके साथ हो और वो क्यों depression में है उस depressive process को बाहर निकालें क्योंकि postpartum depression बहुत सारी females पर देखने को मिलता है खासकर जो females first time mother है उनके अंदर postpartum depression बहुत साथा देखने को मिलता है या फिर जो working mothers होती है working mothers में क्या होता है कि जैसे ही वो pregnant हुई जैसे ही उन्होंने बच्चे को deliver किया तो उनका जो बाहर की freedom है जो daily उनका जो office जाना है जब वो छूट जाता है वो घर पे कैद हो जाती है तो उनके अं husband का support ना हो family members का support ना हो जिसकी वजह से जो एकदम से वो जो सारा काम बच्चे का उनके उपर पड़ गया उसकी वजह से बहुत सारी females depression में आ जाती है तो ऐसे cases में अगर आपको भी ऐसा कुछ feel हो रहा है तो पहले तो जरूरी है कि आप depression की medicines लें क्योंकि कई बार depression की cases में ये भी देखा गया है कि mother impulsive होके अपने आपको और अपने बच्चे को हाम कर सकती हैं तो उस stage में पहुचने से पहले आप तुरंट अपने psychologist को consult करें आप आयरवेदा और होमियोपेथी में भी जा सकते हैं क्योंकि इसकी जो medicines हैं वो in pathies में भी बहुत जादा अच्छी हैं और ये जो medications जो आईरवेदा और होमियोपेथी की हैं ये आपके और आपके बच्चे के लिए भी safe रहेगी Myth number 3 You need to nurse your child every 2 hours, neither more nor less to ensure that your baby is taking enough feed यानि कि आपको अपने बच्चे को हर 2 घंटे में feed कराना ही है ताकि आप ये ensure कर सके कि आपका बच्चा अच्छी feed ले रहा है क्या ये सही है? बिल्कुल भी नहीं देखिए जो बच्चे, हर बच्चे का feeding pattern होता है वो अलग-लग होता है हर बच्चा जो होता है एक individualistic character होता है हर बच्चे की अपना एक constitution होता है कई बच्चा बहुत जल्दी-जल्दी feed करता है, कई बच्चा हो सकता है कि 2 घंटे भी निकाल दे, 3 घंटे भी निकाल दे तो हर बच्चे का जो individualistic pattern है वो बच्चे के हिसाब से depend करता है आप ये make sure करिए कि आपका बच्चा 24 घंटे में 6 wet diapers कर रहा है मतलब आपको 6 बार कम से कम आपके बच्चे का diaper change करना पड़ रहा है second वो कम से कम 2 से 3 बार या दिन में 1 बार कम से कम या तो वो potty करे या तो वो सूसू करे और आपका जो बच्चे का जो poop का जो character होगा हो सकता है वो कई बार CD भी हो सकता है मतलब उसके अंदर दाने दाने भी आपको दिख सकते हैं वो भी बिलकुल normal है तो अगर आपका बच्चा 6 wet diapers या फिर 2 से 3 बीच में वो poop कर रहा है तो it means आपका बच्चा enough feed ले रहा है और यह ज़रूरी बिलकुल भी नहीं है कि आप अपने बच्चे को हर 2 घंटे में feed कराएं Myth number 4 Breastfeeding will make your breast loose It will make your breast saggy मतलब breastfeeding से जो आपकी जो breast है वो loose हो जाएगी saggy हो जाएगी याने की धीली हो जाएगी क्या यह सही है जी नहीं देखिए pregnancy में definitely जो hormonal changes होती है उसकी वज़े से जो breast enlargement जरूर होती है आपके nipple का color तक change होता है और breast आपकी पहले से जादा बड़ी आपको जरूर लगती है और जब आपका delivery हो जाती है तो उसके बाद जो आपके breast के अंदर जो glands है जैसे ही आप अपने बच्चे को solid food start करेंगे तो आपकी जो breast है वो अपने pre-pregnancy जो size है उसमें definitely आज़ेगी myth number 5 there is not enough milk in the first 2-3 days after delivery याने कि पहले 2-3 दिन में आपकी breast में से enough milk नहीं आता है definitely नहीं आता है क्योंकि आपका बच्चा जो है इतने सारे milk को handle कर ही नहीं पाएगा क्योंकि जो उसकी kidneys है वो बहुत ज़्यादा functional नहीं है तो उसकी kidneys जो है इतने सारे fluid को जो है वो refine नहीं कर पाएगी इतने सारे fluid को handle नहीं कर पाएगी जो पहला मिल्क मा के अंदर से आता है वो कलेस्टरूम होता है और उसके अंदर equal quantities of fats, carbohydrates, proteins ये अच्छे से होते हैं और IgA antibodies होती है और ये जो मिल्क है आपके बच्चे के लिए lexative की तरह काम भी करता है ताकि जो उसके जो mecanium है याने की जो बच्चे के first 40 है वो easily pass out हो जाए तो जो पहला मिल्क है वो ऐसा नहीं है कि वो कम आता है उतना ही मिल्क आपके बच्चे को चाहिए और उतना ही वो आएगा जैसे ज रखेंगे अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए जादा से जादा शेयर कीजिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और अगर आपका कोई question है तो आप उसको comment section में comment करकर पूछ सकते हैं या फिर वीडियो में flash हो रहे नं Namaskar